Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। आज हम सवाल की शुरुआत करेंगे उदाहरण चार से। उदाहरण चार में 2013 के परिशिष्ट तीन के अनुसार कंपनी की पक्की तलपट इक्विटी और दायित्व पक्ष तैयार करना। ओनली एक ही पक्ष तैयार करना, इक्विटी और दायित्व। दो पक्ष, एक इक्विटी दायित्व और संपत्ति, उसमें से एक ही पक्ष तैयार करना है तो हमें मालूम है यहाँ पर। पहले हम क्या लिखेंगे? इक्विटी और दायित्व। फिर हमें जब मालूम है कितने पक्ष है इसमें, तीन, एक, दो और तीन। इसमें कितने हैं? दो, तीन और चार, बराबर ना। ये शेयरधारकों का भंडोल। फिर बताओ बिन चालू दायित्व, और ये देखो मैंने सवाल पढ़ा ही नहीं, हमें सवाल में सिर्फ ऐसी फटाफट देखो ये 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 नहीं पढ़ा मैंने, हमें सिर्फ पहले फटाफट क्या करना है, फॉर्मेट बना ही देना है, ऐसा फॉर्मेट। इसीलिए मैंने आपको फॉर्मेट, क्योंकि फॉर्मेट बना देना है चुपचाप। आपको परीक्षा में सवाल बोलेंगे कि 2013 के अनुसार परिशिष्ट तीन करो, तो जो फॉर्मेट मैंने आपको सिखाया सब सीधा सीधा फॉर्मेट बना दो। विवरण, नोट नंबर, रकम के दो कॉलम, ऐसा फॉर्मेट बना देना है। फॉर्मेट बनाने के बाद सिर्फ आपको क्या करना है, देख देख के रकम भरनी, ठीक है। बिन चालू दायित्व, चालू दायित्व। अब यहाँ पर तो शेयर पूंजी और अनामत और अधिक्य, और ये तो हमें मालूम है जो इसका नाम है बिन चालू यानी दीर्घकालीन दायित्व, मतलब उधार ली रकम, दीर्घकालीन उधार ली रकम। अब ये अन्य उधार ली रकम यानी अन्य दीर्घकालीन दायित्व, और किस प्रकार का दायित्व होता है, दीर्घकालीन प्रावधान होते हैं, तो दीर्घकालीन प्रावधान सेम ऊपर वाले तीनों नीचे, पर ये दीर्घकालीन है, ये अल्पकालीन, ऊपर दीर्घकालीन है, वहाँ ये दीर्घकालीन है, वहाँ पर लिखेंगे अल्पकालीन, अल्प सॉरी अल्पकालीन उधार ली रकम। फिर सेकंड क्या है, अन-, अन्य दीर्घकालीन दायित्व, यहाँ पर क्या लिखेंगे, अन्य अल्पकालीन दायित्व, एक लाइन छोड़कर अन्य अल्पकालीन दायित्व। फिर यहाँ पर क्या है, दीर्घकालीन प्रावधान, तो यहाँ पर अल्पकालीन प्रावधान, कालीन प्रावधान, बराबर। एक रह गया कौन? व्यापारी। लेनदार है तो क्या आएगा? देना, व्यापारी देना, बस ये भर लेना है। ये हो गया। अब इसमें से देख देख कर रकम फिलअप करेंगे। क्या है? व्यापारी देना तीस हजार। अब हम सवाल में देखकर रकम को भरेंगे। क्या लिखा हुआ है? व्यापारी देना। तो हमारे सवाल में व्यापारी देना कहाँ आएगा? यहाँ पर। कितने रुपए व्यापारी देना के? तीस हजार। फिर फिर क्या लिखा है? दीर्घकालीन प्रावधान। तो सवाल में कहाँ है दीर्घकालीन प्रावधान? दीर्घकालीन ये रहा, तो यहाँ पर रकम लिखेंगे। कितनी है दीर्घकालीन प्रावधान की रकम? साठ हजार। फिर क्या है? अनामत और आधिक्य अस्सी हजार। कहाँ आएगा अनामत और आधिक्य? ये रहा अस्सी हजार। देखो फिर हमें क्या करना है? फिलअप ही भरना है। तो कितना इजी हो गया। कल आपको मैंने ये फॉर्मेट याद करवाया था, ये पूरा याद हो जाए तो फिर आपको भर लेना है। फिर रकम देख देख कर लिखने ग्यारह मार्क्स मिलेंगे। कितना ईजी और सरल है। अन्य चालू दायित्व पच्चीस हजार। अन्य चालू दायित्व कहाँ लिखा? अन्य चालू दायित्व ये रहा। अन्य अल्पकालीन दायित्व, इसको चालू दायित्व भी बोलेंगे। यहाँ पर चालू भी शब्द, ठीक है, तो ये रहा अन्य चालू दायित्व। कितने रुपए? पच्चीस हजार। उसके बाद अल्पकालीन उधार ली रकम चौबीस हजार। अल्पकालीन उधार ली रकम कहाँ? ये रहा, देखो पहला वाला अल्पकालीन उधार ली रकम चौबीस हजार, तो यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद शेयर पूंजी कितनी लिखी है? दो लाख, बराबर है। वो कहाँ पर है? यहाँ पर सबसे पहले शेयर धारकों का भंडौल में शेयर पूंजी कितनी लिखेंगे? दो लाख। उसके बाद अल्पकालीन प्रावधान, अल्पकालीन प्रावधान है पैंतीस हजार। अल्पकालीन शब्द कहाँ पर आया हुआ है? अल्पकालीन प्रावधान ये रहा पैंतीस हजार। उसके बाद क्या है? उधार, दीर्घकालीन उधार ली रकम एक लाख बीस हजार, अन्य दीर्घकालीन जिम्मेदारी छिहत्तर हजार, वो दोनों यहाँ पर है। दीर्घकालीन, अन्य दीर्घकालीन, ओके, दीर्घकालीन उधार ली रकम ये रहा, दीर्घकालीन उधार ली रकम एक लाख बीस हजार और अन्य दीर्घकालीन जिम्मेदारी ये रहा छिहत्तर हजार। बस आपको ढूंढ ढूंढ कर इसमें भरना है। ये दो है तो दोनों का टोटल, देखो यहाँ पर दो है ना तो दो का टोटल बाहर, ये तीन है तीन का टोटल, ये सबका टोटल एक साथ नहीं, ये पूरी कॉलम यहाँ पर पूरी हो गई, इनका टोटल लिखना है बाहर दो लाख अस्सी हजार। यहाँ पर ये कॉलम पूरी हो गई, इन तीनों का टोटल मिला के लिखना है एक लाख <clears throat> छः, एक मिनट हाँ टोटल करते हैं हम लोग। छः, नौ और नौ और छः पंद्रह, दो लाख छप्पन हज़ार। और यहाँ पर पाँच और चार, दस, चौदह। पाँच और पाँच, दस और चार, चौदह हज़ार। ऊपर आया एक, दो और ये तीन। तीन और तीन, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह ग्यारह। तो ग्यारह हज़ार सॉरी, एक लाख चौदह हज़ार। दो लाख छप्पन हज़ार, दो लाख अस्सी, तीन तीनों का टोटल हुआ छः लाख पचास हज़ार टोटल। इस, इस तरह से इस तरह से ऐसा। फिर संपत्ति अगर होगी तो यहाँ से आपको संपत्तियाँ शुरू करनी। पर सवाल में स्पष्ट कहा गया था कि सिर्फ इक्विटी और दायित्व का ही है, बराबर है। जैसी आपकी सवाल होगा वैसे। फिर यहाँ पर देखो क्या हुआ, ये भी इक्विटी और दायित्व का उदाहरण पाँच है। उदाहरण छः, उदाहरण छः अलग है, उदाहरण सात नहीं। फिर हम उदाहरण आठ, तो मैं कल आपको उदाहरण में हम पहले चार है सेम वैसा और एक प्रैक्टिस करेंगे उदाहरण पाँच की, तो ये पक्ष की। तो आपको ये पक्ष मैंने कितनी बार रिवीजन करवाया, देखो यहाँ तो नहीं समझाया था, बराबर। तो ये एक बार, दो बार हुआ, आज तीन बार, और एक सवाल आ जाएगा तो चार बार हो जाएगा। तो ये पक्ष चार बार रिवीजन होगा, इतना इजी है, बहुत इजी मेथड से आपको याद हो जाएगा। और ग्यारह मार्क्स है तो एक और एक कॉलम आ जाएगी, ग्यारह मार्क्स बहुत इजी है, ठीक है।